हेलो फ्रेंड, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का SACHI KI RASOI में। तो आज मैं आई हूँ sakarkandi की रेसिपी लेकर, जो कि हमें ना तो हमें आग में भूनना है इसको, ना ही हमें कुकर में उबालना है, ना हमें इसे पानी डालकर कढ़ाई में इसे उबालना है। इसको हम डायरेक्ट कढ़ाई में भाप लगाकर पकाएंगे। जैसे हम आग में पकाते हैं वो टेस्ट आता है, वही टेस्ट आएगा सेम इस sakarkandi में। तो आइए चलिए देखते हैं कैसे इसको हम बनाते हैं। तो हमने ले लिया है sakarkandi. Sakarkandi को हमने धो लिया है बढ़िया से। Sakarkandi में ज़्यादा मिट्टी होती है तो इस-, इसे अच्छे से हमने दो से तीन बार बढ़िया से धो लिया है। और अब हम रखते हैं कढ़ाई गैस पर। तो इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, बिल्कुल एक चम्मच पानी नहीं डलेगा इसमें। डायरेक्ट हमें इसमें डालकर इसको भाप लगाकर ही पकाएंगे इसको हम। और बहुत ही कितनी ही मोटी sakarkandi है फ्रेंड्स, वो इसी तरीके से बनाएंगे ना बहुत ही आसानी से वो बढ़िया से पक जाती है, बिल्कुल अंदर तक कच्ची बिल्कुल नहीं रहती है। Sakarkandi हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और सर्दियों का टाइम है तो सर्दियों में sakarkandi का सीज़न ही होता है, इसमें बहुत ही sakarkandi ज़्यादा मात्रा में पाई जाती हैं सर्दियों में, सर, खासकर सर्दियों में ही होती हैं sakarkandi ज़्यादातर। तो हमने सोचा क्यों ना इसकी रेसिपी हम बता देते हैं आप सबको। कुकर में उबालते हैं तो बहुत ही ज़्यादा उबल जाती है और उसका टेस्ट बिल्कुल ही अलग हो जाता है, मीठा तो लगता ही नहीं है, बिल्कुल ही मीठी नहीं रहती है sakarkandi. और इस तरह से आप भाप लगाकर पकाएंगे ना तो आप सेम वैसे लगता है जैसे हम आग में भूनते हैं sakarkandi को। तो इस तरीके से भूनेंगे तो बहुत ही बढ़िया और बहुत ही मीठी लगती है। तो बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स, आप भी इसी तरीके से ज़रूर भूनें sakarkandi को, पकाएं इसी तरीके से भाप लगाकर। तो आप देख सकते हैं ए, लगभग ये पक चुकी है, थोड़ा सा और हम इसे लगभग दो से तीन मिनट तक इसे हम और पका लेते हैं। कलर देख सकते हैं आप, बहुत ही बढ़िया दिख रहा है, देखने में ही लग रहा है कि ये अंदर तक बिल्कुल ही पक चुकी है। और खाने में तो बहुत ही बढ़िया मीठी होती है इस तरह से बनाएंगे तो। तो इसको हम निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं टेक्सचर इसका बहुत ही बढ़िया, ऐसा लग रहा है जैसे आग में भुनी हुई है और अंदर तक बिल्कुल बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट, बिल्कुल मैंने तोड़ के दिखा दिया है, बहुत ही सॉफ्ट है। तो फ्रेंड्स आप भी इसी तरीके से ज़रूर बनाएं sakarkandi को। और मेरा ये sakarkandi भूनने का तरीका आप सभी को अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करें और वीडियो को फुल वॉच करें। और फ्रेंड्स में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।